नमस्कार and welcome you all to StudyIQ। मैं हूं Prashant Dhawan और कितने लंबे समय बाद ये सेंटेंस यूज करने का मौका मिला है। बिल्कुल 2019 वाली फीलिंग आ रही है। It's great to be back on StudyIQ। और मैं वैसे StudyIQ पे वापस क्यों आया हूं, इसकी एक्सप्लेनेशन आपको वीडियो के एंड में मिल जाएगी। सबसे पहले फोकस करते हैं इस इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। रिसेंटली आपने देखा होगा पूरा अमेरिकन मीडिया, ना सिर्फ American media, obviously Indian media, उसके अलावा चाइनीज, जापानीज मीडिया, सब लोग इस बात को डिस्कस कर रहे हैं कि जो भारत से एक्सपेक्टेशन थी कि इंडिया की जो थर्ड क्वार्टर की ग्रोथ रेट है ये ज़्यादा खास नहीं होगी, एवरेज ही होगी, वो सारी एक्सपेक्टेशंस को बिल्कुल तोड़कर इंडिया ने पोस्ट करी है 8.4% की ग्रोथ। यहां पर आप देख पाएंगे India GDP growth accelerates to 8.4% in third quarter. सारी एक्सपेक्टेशंस को बीट कर लिया गया है और इसलिए पीएम मोदी ने भी स्पेसिफिकली इस टॉपिक पर ट्वीट करी थी। और अपनी ट्वीट में पीएम मोदी ने जो वर्ड्स यूज किए हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप नोट कर पाएंगे, ये कह रहे हैं कि जो नंबर सामने आए हैं 8.4% gdp growth rate का जो ये डेटा सामने आया है ये दिखाता है इंडियन इकोनॉमी की ताकत और हमारा पोटेंशियल। Now ताकत इसलिए दिखाता है क्योंकि हम एक ऐसे टाइम से गुजर रहे हैं जहां पर दुनिया में हर तीसरे चौथे महीने एक बड़ी economy, primarily G seven countries की इकोनॉमी Recession यानी मंदी में चली जाती है। रिसेंटली ही हमने देखा कि दो बहुत ही इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक पावर्स जापान और यूनाइटेड किंगडम दोनों ही चले गए मंदी में। और वैसे मैं आपको बता दूं कि जब ये न्यूज़ सामने आई थी आज से कुछ दिन पहले कि जापान और यूके दोनों अब मंदी में जा चुके हैं। मंदी का मतलब बहुत ही सिंपल भाषा में ये समझ लो कि जहां पर इंडिया की जीडीपी ग्रो कर रही है ना, तीसरे क्वार्टर में हमने ग्रो किया 8.4%, जापान और यूके की जीडीपी लगातार 6 महीने से नेगेटिव ग्रोथ रेट दिखा रही है, मतलब इनकी इकोनॉमी जीडीपी ये सिकुड़ रही है। और जापान की आर्थिक मंदी की वजह से तो जापान अब दुनिया की चौथी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन चुका है। नहीं तो इससे पहले जापान था थर्ड स्पॉट पे, अब ये लोग फिसल के आ चुके हैं फोर्थ स्पॉट पर। और अभी तो दुनिया भर के इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं कि ये तो बस शुरुआत है, this is only the tip of the iceberg. अभी 18 टोटल और कंट्रीज हैं जो हो सकता है कि लंबे समय तक आर्थिक मंदी में चले जाएं। नाउ मुझे यहां पर एक बात ऐड करनी पड़ेगी कि ऐसा नहीं है कि इनकी नेगेटिव ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा खराब है कि 5% 6% नेगेटिव ग्रोथ रेट है। काफी जगह आप देखोगे 0.10%, 0.50% के आसपास नेगेटिव ग्रोथ रेट है, जो एक बार को आप करेक्ट भी कर सकते हो। मगर इंडिया के सामने प्रॉब्लम यह है कि अगर इन कंट्रीज में लगातार Recession आ गई तो कहीं ना कहीं हमारे एक्सपोर्ट्स को चोट पहुंचेगी। हम 11.4 बिलियन डॉलर्स के एक्सपोर्ट्स करते हैं यूके को, जापान को करते हैं 5.5 बिलियन डॉलर्स के एक्सपोर्ट्स। जर्मनी भी हो सकता है कि आर्थिक मंदी की तरफ फिर से जा रहा हो और जर्मनी को भी हम 10 बिलियन डॉलर्स के एक्सपोर्ट करते हैं। तो जो आज के समय चैलेंजेस वर्ल्ड इकोनॉमी में खड़े हैं, उस सब के बीच में सडनली जब इंडिया पोस्ट करता है ग्रोथ के नंबर्स 8.4%, तो पूरी दुनिया जेन्युइनली इंप्रेस होती है।
और एक बार को यहाँ पे आप एक सवाल पूछ सकते हैं कि चलो ठीक है, ये तो हम बात कर रहे हैं तीसरे क्वार्टर की ग्रोथ रेट की, मतलब कि तीन महीने में हमने इतनी ग्रोथ रेट पोस्ट कर दी 8.4 परसेंट, मगर पूरे साल का क्या? देखिए पूरे साल का जो अनुमान था ना, कई लोगों की जो एक्सपेक्टेशन थी कि इंडिया ग्रो करेगा पूरे फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में 6.8 परसेंट या फिर 6.7 परसेंट, वो सारी प्रेडिक्शंस धराशायी हो चुकी हैं। अब दुनिया के बड़े-बड़े फाइनेंशियल हाउसेस खुलकर कह रहे हैं कि हमारे हिसाब से अभी जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है ना, जो 31 मार्च को खत्म होगा, उसमें इंडिया की जो टोटल ग्रोथ रेट है अब हम मान के चल रहे हैं 7.8 परसेंट पहुंच जाएगी। और अगर यहाँ पे आपका सवाल है वेट वेट, तीन महीने में ग्रो किए 8.4 परसेंट, पूरे साल की ग्रोथ रेट होगी 7.8 परसेंट, ये क्यों? ये थोड़ा सा सरल भाषा में आपको समझाता हूं कि यहां पर हो क्या रहा है। एज ऑफ नाउ पूरी दुनिया वेट कर रही है एक डेटा का। डेटा इस बात का कि इंडिया ने 1 अप्रैल 2023 और 31 मार्च 2024 के बीच में जीडीपी ग्रोथ कितनी करी थी, ये पता लगाना काफी इंपॉर्टेंट है। अभी के लिए मैं आपको बताऊं, ये साल इंडिया के लिए इकोनॉमिकली मैजिकल रहा है। मैजिकल वर्ड ही मैं यूज करूंगा, क्योंकि अगर हम बात करें पहले क्वार्टर की, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर को एक साल में 12 महीने होते हैं, तो इन्हें हम चार भागों में डिवाइड कर देते हैं, चार क्वार्टर्स में। तो जो पहला क्वार्टर था, मतलब अप्रैल से लेकर जून 2023 का जो टाइम था, उसमें इंडिया की ग्रोथ रेट थी 8.2 परसेंट। फिर अगला क्वार्टर आया, उसमें 8.1 परसेंट की ग्रोथ रेट। सब लोग मानकर चल रहे थे चलो दो क्वार्टर अच्छे चले गए, तीसरा क्वार्टर तो मतलब ही नहीं है कि यहाँ पे इंडिया ग्रोथ दिखा दे, स्पेशली जब यूके जापान मंदी में जा चुके हैं। कैसे हम लोग अक्टूबर दिसंबर में ज्यादा ग्रो करेंगे, मगर इंडिया ने दुनिया को शॉक किया है और इसलिए आप देखोगे दुनिया भर में ये वर्ड यूज किया जा रहा है, एवरीवन इज सरप्राइज्ड, क्योंकि 8.4 परसेंट जो ये ग्रोथ है ना, ये क्वार्टर वन और क्वार्टर टू दोनों से ज्यादा है। और अगर क्वार्टर थ्री जो आखिरी तीन महीने हैं इस फाइनेंशियल ईयर के, मतलब कि ये जनवरी से लेकर मार्च तक का जो टाइम है, इसमें ग्रोथ रेट अगर हमारी फिर से 7.8 या उसके आसपास चली गई तो कोई बड़ी बात नहीं है। पूरे साल में जो हमारी GDP growth rate है ये 8 परसेंट के ऊपर जा सकती है, इसकी संभावना बनी हुई है। ये इंडिया के लिए एक बहुत ही ज्यादा अच्छा रिजल्ट होगा। और काफी बार मैं जेन्युइनली फील करता हूं कि ये जो नंबर्स मैं आपको बताता हूं ना कि देखिए इतने क्वार्टर में हमने इतनी ग्रोथ रेट करी है, इन नंबर से, इस लैंग्वेज से काफी बार आम व्यूअर इस बात को जेन्युइनली अप्रिशिएट नहीं कर पाता, जेन्युइनली समझ नहीं पाता कि सच में ये कितनी बड़ी बात है। अगर मैं आपको दिखाऊं कि चाइना की ग्रोथ रेट कितनी रही थी साल 2023 में, तो इनका जो फाइनेंशियल ईयर है बाय द वे चाइना का, ये लोग जनवरी से दिसंबर में अपना जो फाइनेंशियल ईयर है वो मान के चलते हैं।
तो इनकी जो ग्रोथ रेट है ये 5.2 परसेंट रही थी। इंडिया 8 परसेंट को देख रहा है। चाइना जो एक टाइम पर बिल्कुल इंडिया के नेक टू नेक था gdp growth rate के मामले में, अब ये 5 परसेंट के आसपास सिमट के रह गए हैं। और ग्लोबल मीडिया जब चाइना के बारे में लिखता है तो साथ में एक बात ये भी ऐड करता है कि अब बैक टू बैक ईयर्स में चाइना की ना सिर्फ gdp growth rate डाउन जा रही है, इनकी पॉपुलेशन भी डिक्लाइन में है। और फ्यूचर में आप देखोगे चाइना की gdp growth rate ज्यादा मोस्ट प्रॉब्ली ये चार पांच परसेंट पर सिमट जाएंगे, क्योंकि पहली बात इनके देश में आबादी बहुत ज़्यादा तेज़ी से कम हो रही है और दूसरी बात इंडिया के साथ रिलेशंस खराब करके जो एक बार को चाइना को एक बहुत ज़्यादा आसान एक्सेस था इंडिया की ह्यूज मार्केट का, वो एक्सेस अब काफ़ी लिमिट हो चुका है, जो मेरे हिसाब से चाइना के लिए एक बहुत ही बड़ा इकोनॉमिक ब्लंडर है। और मुझे ना यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी क्लियर करना होगा। मुझे पता है आप में से कई लोग ना ये क्वेश्चन पूछ रहे होंगे कि ठीक है परफॉर्मेंस अबव एवरेज है, मगर टेन परसेंट की ग्रोथ रेट कब आएगी, कब इंडिया का वो सुनहरा साल आएगा जब लगातार हम टेन टेन परसेंट ग्रो करेंगे। देखो अभी भी सरकार ने यही बोला है कि आने वाले पाँच छः सालों तक इंडिया आठ परसेंट के आसपास जो gdp growth rate है ये रजिस्टर कर पाएगा। तो टेन परसेंट को लेकर अभी सरकार भी इतनी ज़्यादा एंथुजियास्टिक नहीं दिख रही। मगर आपने एक बात नोट करी होगी, अगर आप इंटरनेट पे जाते हैं, आप आर्टिकल्स एक्सप्लोर करते हैं, तो वहाँ पे कई जगह लिखा होता है कि नहीं जी, इंडिया ने तीसरे क्वार्टर में 10.1 परसेंट की gdp growth rate करी है दर्ज। अब ये देखकर कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये 10.1 परसेंट क्यों लिखा हुआ है। gdp growth rate ये दो टाइप की क्यों होती है, एक रियल gdp growth rate, दूसरी नॉमिनल gdp growth rate. और जो ये नॉमिनल वाली gdp growth rate है ये हमेशा ज्यादा क्यों दिखती है? रीजन यहाँ पे बहुत ही सिंपल है। जो नॉमिनल gdp growth rate है ना, इसमें हम इन्फ्लेशन को काउंट नहीं करते। यहाँ पे हम बिल्कुल रॉ नंबर्स यूज करते हैं, डॉलर टर्म्स में हम इकोनॉमी को देखते हैं, इन्फ्लेशन वगैरह सब भूल भाल के हम कैलकुलेट करते हैं gdp growth. ये वाले जो नंबर्स हैं ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बेकार हैं, ये तो अनफिल्टर्ड है, इनका कोई यूज नहीं है। जो इन्वेस्टर्स शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं उनके लिए नॉमिनल gdp growth के नंबर्स काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। मगर दुनिया में जो बड़े इकोनॉमिस्ट होते हैं, जो आप कह लीजिए जो बड़ी रिपोर्ट्स हैं बनती हैं कि कंट्री की gdp growth rate कितनी है, वो फोकस करती है रियल gdp growth पर। तो रियल gdp growth जो है वो जैसे मैंने आपको बताया 8.4 परसेंट है तीसरे क्वार्टर की। इससे पहले के जो दो क्वार्टर थे वहां पे हमने 8.2 और 8.1 परसेंट की जो ग्रोथ रेट है ये करी थी रजिस्टर। ये जानना आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है ताकि आप कल को कंफ्यूज ना हो जाएं। अब यहाँ पे अगर आप पूछ रहे हैं चलो ठीक है रियल जीडीपी ही सही, मगर हम लोग कहाँ जा रहे हैं, क्या हम कह सकते हैं कि फ्यूचर में एक बड़ी न्यूज सुनने को मिलेगी? तो मैं आपको बता दूं, हाँ, 2017 की शुरुआत में मोस्ट प्रोबेबली इंडिया पहले जापान को बीट करेगा to become world's fourth largest economy, क्योंकि जापान अब नीचे आ चुका है। उसके बाद आएगा नंबर जर्मनी का। और ये बात अब दुनिया भर में लिखी जा रही है। यहाँ पे आप देख पाएंगे फोर्ब्स का आर्टिकल है कुछ ही दिनों पुराना, फरवरी 23 का। ये, ये कह रहे हैं कि India will grow to become the world's third largest economy by 2027। पहले इस बात को लेकर लोगों को संदेह था कि क्या हम ये कर पाएंगे, क्या 2028-29 का टाइम लग जाएगा, क्या इंडिया जेन्युइनली 2027 में ये अकॉम्प्लिश कर पाएगा। तो अभी मैं आपको ये बता दूं जो नंबर सामने आए हैं और जो मोमेंटम चल रहा है इंडिया का, definitely India will become world's third largest economy by 2027, no doubt about that. और फाइनली अगर आपका एक क्वेश्चन ये है कि अब क्या मेरी सारी वीडियोस आपको StudyIQ चैनल पर ही मिलेगी, तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल। और आप देखेंगे आने वाले समय में कि StudyIQ पे मैं वापस क्यों आया हूँ। लंबे समय से मेरी इच्छा थी कि आपके लिए मैं history, important battles, world war one, world war two से रिलेटेड वीडियोस बनाऊं, और कहीं ना कहीं मुझे ज़्यादा अच्छे एनिमेशन चाहिए थे अपनी वीडियो में, ज़्यादा अच्छी उस प्रेजेंटेशन चाहिए थी। And I think StudyIQ में आकर आप जेन्युइनली देखेंगे कि आने वाले समय में जो मैं वीडियोस अपलोड करूंगा they will be next level, absolutely next level. और उसके अलावा देखिए, मैंने किसी भी चैनल पर काम किया हो पिछले कुछ सालों में, चाहे वहाँ पर 3 मिलियन सब्सक्राइबर हो या फिर 6 मिलियन, लोगों ने हमेशा मुझे देखा as a StudyIQ guy. StudyIQ से जो मेरी शुरुआत हुई थी यहाँ पर, it never left me. I was always seen as a StudyIQ faculty and बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर वापस आकर, अ, बहुत अच्छा लग रहा है ये देखकर कि StudyIQ फैमिली अब 16 मिलियन सब्सक्राइबर्स को भी क्रॉस कर चुकी है। एंड आई एश्योर यू कि मैं बहुत सारा कंटेंट यहाँ पे अपलोड करने वाला हूँ। जितनी वीडियोस पहले डालता था उससे कई गुना ज़्यादा डालूंगा। And I am really sorry कि आपको फरवरी मंथ में मेरी वीडियोस नहीं मिली। ऐसा नहीं है कि मैं कहीं पर छुट्टियां मनाने के लिए गया था या फिर एंजॉय कर रहा था कहीं पर। मैं चुपचाप स्क्रीन पर बैठ के आप सबकी कमेंट्स देख रहा था, आप सबकी पोस्ट देख रहा था ट्विटर पे, रेडिट पे और जगह पे, and I missed all of you a lot. मैं बहुत ज़्यादा मिस किया आप लोगों को, और आई एश्योर यू कि जो ये गैप आया है मैं आज के बाद कभी भी नहीं आने दूंगा। So it is good to be back. I missed all of you, and as I always say, may the gods watch over you.